नमस्कार एमवी हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आइए आज हम सभी जानते हैं बेहद ही खास टॉपिक्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, रात के खाने में कभी ना खाएं ये दस आहार, हो सकते हैं कई परेशानियों के शिकार। जी हाँ दोस्तों, कहते हैं सुबह का नाश्ता सबसे भारी होना चाहिए, दोपहर का खाना उससे हल्का और रात का खाना सबसे हल्का होना चाहिए। मगर ज्यादातर लोग इस नियम का पालन बिल्कुल भी नहीं करते हैं और दिन और रात के खाने में एक ऐसी चीजें खा लेते हैं जो आसानी से पच नहीं पाती और कई तरह के रोगों का कारण बनती है। जी हाँ दोस्तों, यह बात तो सभी अच्छे से समझ सकते हैं, खाने का सेहत से खास कनेक्शन होता है। जी हाँ दोस्तों, हम आज ऐसी चीजों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे रात में गलती से भी नहीं खाना चाहिए। आज हम आपको कुछ ऐसे फूड्स के बारे में बता रहे हैं जिन्हें रात में आप ना खाएं तो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। सबसे पहले तो पास्ता एवं पिज्जा। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भूखे हों तो पास्ता को बेस्ट माना जाता है, क्योंकि फिर वह लंबे समय तक आपको कुछ खाने की जरूरत नहीं होती। मगर मामला रात में पास्ता खाने से है तो आपको बता दे कि इसमें बहुत ही ज्यादा फैट होता है, जिससे आपका वजन बढ़ सकता है। पास्ता में मौजूद कार्बोहाइड्रेट तेजी से फैट में बदल जाते हैं और यही हाल पिज्जा के साथ भी होता है। इनको पचाने में भी काफी समय लगता है, इसलिए आप रात में बिल्कुल भी ना खाएं। इसके अलावा आइसक्रीम, यह ऐसी चीज है जो लगभग लोग सभी खाते ही हैं और यह लोग रात को ही ज्यादा खाते हैं। मगर असल में ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि आइसक्रीम में भारी मात्रा में फैट और शुगर होता है और इसे खाने के बाद लोग तुरंत सो जाते हैं। ऐसे में कैलोरी बर्न करने का समय ही नहीं मिलता और फिर वजन बढ़ना लाजमी है। इसके अलावा आप चाय या कॉफी बिल्कुल भी ना पिएं। कॉफी या फिर चाय पीने का असर हमारे दिमाग पर पड़ता है। कैफीन की मात्रा वाली किसी भी चीज के सेवन से नींद का असर पड़ता है। कैफीन का असर लेने के तीन चार घंटे बाद ही रहता है, इसलिए कॉफी तो बिल्कुल भी ना ले। इसके अलावा मसालेदार खाना, अगर किसी को मिर्च मसाले वाली चीजें खाने में पसंद है तो उन्हें सचेत हो जाना चाहिए। कम से कम रात में ऐसे खानों से बचना चाहिए, क्योंकि इससे गैस और एसिडिटी की शिकायत हो सकती है। ऐसे में उस व्यक्ति पर पूरी तरह यानी कि पूरी रात क्या गुजरती होगी वही समझ सकता है, यानी कि प्रॉब्लम होती है उसे। इसके अलावा चिप्स एवं अन्य स्नैक्स, चिप्स एवं अन्य फास्ट food रात में बचना चाहिए। दरअसल इसमें भारी मात्रा में मोमो सोडियम ग्लूटामेट होता है, जिससे आगे चल करके सोने संबंधी तमाम तरह की संबंधी बीमारियां आपको हो सकती हैं। इसके अलावा अल्कोहल, वैसे तो अल्कोहल से जल्दी नींद आती है, मगर किसी को अच्छी नींद की सख्त जरूरत होती है तो यह एक बुरा आइडिया साबित हो सकता है। इस स्थिति में अच्छी नींद आपको अगले दिन ही मिल सकती है, इसलिए आप इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें तो अच्छा है। कभी भी ना करें तो यह आपके लिए बहुत अच्छा होता है और रात को तो आपको बिल्कुल भी इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इसमें ऐसी चीजें बेशुमार हैं जिसे हम हेल्दी मानते हैं। वैसे तो सब्जियों में कई जरूरी पोषक तत्व होते हैं जिन्हें शरीर के लिए फायदेमंद माना जाता है, मगर इस बात का भी ध्यान रखें, कई सब्जियां ऐसी भी होती हैं जिनमें फाइबर कम होता है, जिसकी वजह से खाना पचने में समय लगता है और खाना अगर पचता नहीं है तो व्यक्ति सही से सो नहीं सकता है। ऐसे में काफी रात को सोच समझ के ही सब्जी का चुनाव करना चाहिए। इसके अलावा ओट्स या कॉर्नफ्लेक्स, सुबह के समय शरीर में स्फूर्ति के लिए अनाज से बनी ओट्स या कॉर्नफ्लेक्स जैसी चीजें ही काफी फायदेमंद साबित होती है, मगर रात के समय के लिए यह सही नहीं होती है। इसमें इतनी शुगर और कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं कि यह आपके शरीर को सोने की इजाजत नहीं देते हैं। इसके अलावा चॉकलेट, आइसक्रीम की तरह यह भी ज्यादातर लोगों को बहुत पसंद आता है। रात में खाने के बाद मीठे में लोग इसे लेना पसंद करते हैं, मगर इस बात का जरा भी एहसास नहीं होता है उनको। वास्तव में चॉकलेट कैफीन का एक बहुत अच्छा स्रोत होता है, जो कि आपको एक तो आदी बनाता है, लत लग जाएगी आपको, और दूसरा आपका वजन भी बढ़ जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो एक नए टिप्स के साथ। मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें और मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर करें, क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही और वीडियोस बनाने की प्रेरणा मिलती है।